नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका MS Gyan2 YouTube channel पर। तो बच्चों, आज की जो कहानी है वो Akbar Birbal की है और कहानी का जो आज का शीर्षक है वो है उम्र बढ़ाने वाला पेड़। तो देरी ना करते हुए शुरू करते हैं आज की कहानी। तो कहानी कुछ इस प्रकार है। एक समय की बात है जब बादशाह Akbar का परचम पूरे विश्व में फैलने लगा था। उसी दौरान तुर्किस्तान के बादशाह को Akbar की बुद्धिमत्ता की परीक्षा लेने की सूझी। तुर्किस्तान के बादशाह ने अपने दूत को संदेश पत्र देकर कुछ सिपाहियों के साथ दिल्ली रवाना किया। बादशाह ने पत्र में लिखा था, मुझे सुनने में आया है कि भारत में ऐसा पेड़ है जिसके पत्ते को खाकर इंसान की आयु बढ़ाने में मदद मिल सकती है। अगर यह बात सच है तो मेरे लिए उस पेड़ के कुछ पत्ते ज़रूर भेजें। जब Akbar ने उस पत्र को पढ़ा तो वह सोच में पड़ गए। इस चिंता से उभरने के लिए Akbar ने Birbal का सहारा लिया। Birbal की सलाह पर बादशाह Akbar ने तुर्किस्तान से आए सिपाहियों और दूत को कैद करने का आदेश दिया। सिपाही और दूत के कैदखाने में कई दिन बीत जाने के बाद Akbar और Birbal एक दिन उनसे मिलने गए। Akbar और Birbal को आते देखकर वो सोचने लगे कि उन्हें रिहाई मिल जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बादशाह Akbar जब उनके पास पहुँचे तो उन्होंने दूत से कहा, जब तक इस किले की एक दो ईंट गिर नहीं जाती तब तक आप लोगों को आज़ाद नहीं करेंगे। ऐसा होने तक आप सभी के लिए यहाँ खाने पीने का पूरा इंतज़ाम किया जाएगा। इतना कहकर बादशाह Akbar और Birbal वहाँ से चले गए। उनके जाने के बाद दूत और सिपाही कैद से निकलने के लिए उपाय सोचने लगे।
जब कोई रास्ता नज़र नहीं आया तो भगवान से प्रार्थना करने लगे। जल्द ही उनकी प्रार्थना रंग लाई और कुछ दिनों बाद अचानक तेज भूकंप आया और भूकंप के कारण किले का एक भाग टूट कर गिर गया। यह घटना के बाद दूत ने Akbar के पास किले की दीवार गिरने की खबर भिजवाई। यह खबर सुनते ही बादशाह Akbar को अपना वादा याद आया और उन्होंने तुर्किस्तान के दूत व सिपाहियों को दरबार में प्रस्तुत होने का आदेश दिया। उनके दरबार में पहुँचते ही बादशाह Akbar बोले, अब तो आप सबको अपने बादशाह के द्वारा भेजे गए पत्र का उत्तर मिल गया होगा। अगर अब भी आपको समझ नहीं आया है तो मैं समझा देता हूँ। तुम सिर्फ सौ लोग हो और तुम्हारी आह सुनकर किले का एक हिस्सा गिर गया। तो सोचो, जिस देश में हजारों लोगों पर अत्याचार होते हैं, उस देश के बादशाह की आयु कैसे बढ़ेगी? लोगों की आह से उसका पतन तो निश्चित है। हमारे भारत देश में किसी गरीब पर अत्याचार नहीं होता। यही होता है आयुवर्धक वृक्ष। उसके कुछ दिन बाद बादशाह ने उन सभी को उनके देश भेज दिया है और रास्ते में होने वाले खर्चे के लिए कुछ पैसे भी दिए। दूत ने तुर्किस्तान पहुंचकर भारत में घटित सारी बात विस्तार से बादशाह को बताई। Akbar Birbal की बुद्धिमत्ता देखकर तुर्किस्तान के बादशाह ने दरबार में उनकी बहुत प्रशंसा की। तो बच्चों, ये तो हुई हमारी आज की कहानी ख़त्म। और आज की जो कहानी है उससे जो हमें सीख मिलती है, अब है उसकी बारी। तो इस कहानी से यह सीख मिलती है कि सभी के साथ प्रेम से रहना चाहिए और कमज़ोर पर अत्याचार नहीं करना चाहिए। साथ ही वही देश तरक्की करता है जहाँ प्रजा सुखी रहती है। तो बच्चों, कैसी लगी हमारी कहानी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को हमारी को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में अगली कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।